हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है सभी का हमारे यूट्यूब चैनल डी केमिस्ट्री क्लासेस में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो alcohol phenol ether से है और आज हम alcohol phenol ether पे एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे। वर्कशीट आपको इधर दिखेगी राइट में, आप लोग इधर देखिए, मैं यहाँ से रीड कर रहा हूँ। देखिए पहला क्वेश्चन है हमारा, reduction of aldehyde ketones and ethers with sodium in presence of ethanol is commonly known as. तो ये आपका लर्निंग स्किल का क्वेश्चन है। लर्निंग स्किल का क्वेश्चन है, इसका मतलब यहाँ पर सभी लोग ध्यान दीजिएगा, लर्निंग स्किल का क्वेश्चन है। यहाँ पर बोला गया है क्वेश्चन नंबर वन पूछा गया है कि इसमें एल्डिहाइड कीटोन और ईथर्स का जो रिडक्शन है सोडियम और आपका C two H five O H के प्रेजेंस में, उसको हम क्या बोलते हैं। तो पहला ऑप्शन दिया है वुड्स रिएक्शन, दूसरा है वुड्स फिटिग रिएक्शन और तीसरा है बाउलेट ब्लैंक रिएक्शन और लास्ट है आपका क्लीमेंसन रिएक्शन। ठीक है, ये चार ऑप्शन आपको इधर दिख रहे होंगे। तो इनमें से देखिए वुड्स रिएक्शन होता है, सोडियम होता है उसमें, बट उसमें क्या होते हैं, दोनों आपके एल्काइल हैलाइड होते हैं, तो ये तो आपका नहीं होगा। दूसरा है Wurtz Fittig reaction. Wurtz Fittig reaction और वुड्स रिएक्शन में डिफरेंस क्या है। वुड्स रिएक्शन में आपका दोनों एल्काइल हैलाइड सेम होता है, ठीक है, या तो दोनों एल्काइल होंगे या दोनों एरिल होंगे, तो ऐसा होता है। और जो आपका वुड्स फिटिग रिएक्शन है उसमें क्या होता है, उसमें एक एल्काइल होगा, दूसरा आपका एरिल होगा, और होता वो दो, दो, सोडियम के साथ ही में है, ठीक है। बट यहाँ पर आपका इथेनॉल आ गया है, तो इसमें आपका देखिए क्लीमेंसन भी नहीं हो सकता। क्लीमेंसन रिडक्शन होता है S N C L two and H C L के प्रेजेंस में। यहाँ पर केवल और केवल थर्ड ऑप्शन आपका बचता है। तो यहाँ पर ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, लर्निंग स्किल है। लर्निंग स्किल क्या है ये भी जान लीजिए। देखिए थर्ड ऑप्शन जो है आपका बाउलेट ब्लैंक रिएक्शन ही होगा, ठीक है, बाउलेट ब्लैंच रिएक्शन। ये आपका एक ऐसा रिएक्शन है जिसमें क्या होता है, जिसमें रिडक्शन होता है, किसका किसका होता है ये भी जान लीजिए। देखिए यहाँ पर सोडियम और C two H five O H जो होता है इसके प्रेजेंस में रिडक्शन होता है। किनका किनका होता है, एक तो आपका होता है ईथर, एल्कोहल होता है, ठीक है, सॉरी एल्डिहाइड है, and ketones है। अब आप सोच रहे होंगे कि इनका रिडक्शन होता किसमें है, तो इनका देखिए यहाँ पर इसको मैं थोड़ा सा करेक्ट कर दूं, यहाँ से ये जो आपका रिएक्शन है, ध्यान दीजिएगा सभी लोग, इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर ईथर, ईथर, ठीक है, और क्या था, एल्डिहाइड है, ये ध्यान भी रखना सभी लोग, और क्या है, कीटोन है। इनका जो रिडक्शन है वो ALCOHOLS में ही होता है, ध्यान रखना। ये जो आपका नेम्ड रिएक्शन है बाउलेट ब्लांक रिएक्शन, ये ALCOHOLS में ही करता है रिडक्शन। यहाँ पर sodium C two H five O H ये आपका होता है, ठीक है। तो सभी लोग ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट हो जाएगा, मैं यहाँ पर लिखे दे रहा हूँ। ये जो क्वेश्चन है इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ठीक है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following organic compound give a mixture of alcohols with N A C two H five. तो बहुत आसान है, देखिए यहाँ पर तीनों ऑप्शन आपको दिख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टू पे जाइए सभी लोग। यहाँ पे पहला ऑप्शन आपको दिख रहा है आर सी ओ ओ एच, ठीक है। दूसरा ऑप्शन क्या है, R C double bond O O R dash है। एक और ऑप्शन दिया है R C H two C H two O H, और लास्ट में दिया है एच सी ओ ओ एच। तो देखिए इसमें दिमाग लगाइए थोड़ा सा कि कौन सा आपका ऐसा कंपाउंड है, ऐसा आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो आपको मिक्सचर दे सकता है ALCOHOLS का। तो जरा दिमाग लगाइएगा, देखिए वही आपका अल्कोहल दो मिक्सचर दे सकता है या एक से ज़्यादा अल्कोहल दे सकता है जिसमें कार्बन ऑक्सीजन दोनों साइड में हो। तो यहाँ पर देखिए ये जो आपका कंपाउंड है इसमें इस साइड तो आपका कार्बन ऑक्सीजन दिख रहा है बट इस साइड नहीं है, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन क्या हो जाएगा, ये तो आपका करेक्ट इनकरेक्ट हो गया। इसमें देखिए, इसमें ये वाला देखिए इतना जो कंपाउंड है इसमें कार्बन भी है ऑक्सीजन भी है और इधर भी कार्बन ऑक्सीजन है, तो ये वाला आपका होना चाहिए। बट अभी और भी दो ऑप्शंस हैं तो उन्हें भी जरा चेक कर लेते हैं। देखिए इसमें ये वाला चैन ऑर्गेनिक प्लस ऑक्सीजन है बट इधर आपका हाइड्रोजन है, तो ये भी आपका ऑप्शन नहीं होगा और ये भी नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर एक ही साइड में हाइड्रोजन कार्बन है, इधर नहीं हो सकता। ये ट्रिक है, ऐसे क्वेश्चंस को पकड़ने की ट्रिक है। तो ये आपका ऑप्शन कौन सा है, ये ऑप्शन आपका है बी। तो यहाँ पर बी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सभी लोग लिख लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर बी।
ठीक है, मैंने आपको ट्रिक बताई है, जहाँ पर भी मिक्सचर ऑफ अल्कोहल की बात करें तो समझ लेना, अगर यहाँ पर ऑक्सीजन कार्बन बॉन्ड ब्रेक होगा तभी आपका हो सकता है। तो केवल और केवल आपका ये जो ईस्टर है वही आपको, अ, मिक्सचर दे सकता है, ये आपके मिक्सचर देने के लायक नहीं, क्योंकि इन, इनमें एक साइड में हाइड्रोजन है, दो-, दोनों साइड में ऑक्सीजन के दोनों साइड में ऑर्गेनिक चैन होना इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे जाइए सभी लोग। One degree haloalkanes gives alcohol with aqueous KOH, but tertiary haloalkanes give alkene with aqueous KOH solution, it is due to. तो बड़ा आसान है, देखिए इट इज ड्यू टू इसमें पूछा है इसने, और इसमें पहला ऑप्शन दिया है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, पॉसिबल ही नहीं, एक्वस KOH के प्रेजेंस में आपका एलिमिनेशन होता है, ध्यान रखना सभी लोग। दूसरा है आपका न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन नहीं पॉसिबल है। डिहाइड्रोहैलोजनेशन हो सकता है, डी आपका बीटा एलिमिनेशन है। तो देखिए इसमें जो आपका अल्कोहल है और एक्वस KOH है, अगर इसमें ये करेगा तो डिहाइड्रोहैलोजनेशन ही करेगा, हालांकि वो बीटा एलिमिनेशन का ही एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर थ्री की मैं बात कर रहा हूँ, बीटा एलिमिनेशन का ही एग्जाम्पल है। यहाँ पर देखिएगा सभी लोग, चलिए देखिए इसमें पूछा है इसने one degree haloalkane, question number three की मैं बात कर रहा हूँ। वन डिग्री हेलो एल्केन जो है प्रीवियस चैप्टर का ये थोड़ा सा मिलता जुलता है। ये आपका क्या करता है, ये आपका अल्कोहल दे देता है, ठीक है। बट जो आपका थ्री डिग्री है वो क्यों नहीं देता है, वो क्यों नहीं देता है बता दूं मैं आपको। देखिए ये आपका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, ये आपका अल्कोहल नहीं देता है, ठीक है, नो अल्कोहल, ठीक है। और देता क्या है ये मैं लिखे दे रहा हूं यहाँ पे, ये देता क्या है, अल्कोहल नहीं देता है, कुछ तो देता है, क्या देता है, एल्कीन देता है, ठीक है, ये आपका एल्कीन देता है। तो यहाँ पर ये जो आपका अल्कोहल है इसे भी समझ लीजिए, हालांकि ये हमारा ऑप्शन नहीं है, ठीक है। ये किसके थ्रू देता है यहाँ पर, ये आपका जो है ये सब्सटीट्यूशन करता है, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन से करता है ये। और ये जो आपका ये जो एल्कीन देता है ये डिहाइड्रोहैलोजनेशन होता है, डिहाइड्रो हैलोजनेशन, ठीक है, ये भी आपकी एक रिएक्शन ही है, डिहाइड्रोहैलोजनेशन भी आपकी एक रिएक्शन है। यहाँ पर ये आपका बीटा एलिमिनेशन का ही एग्जांपल है। यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन आपका देखिए उधर बीटा एलिमिनेशन भी गिवन है उसमें, बट यहाँ पर डिहाइड्रोहैलोजनेशन सबसे सुपर आंसर है। अगर यहाँ पर डिहाइड्रोहैलोजनेशन नहीं गिवन होता, कुछ और दिया होता, फ्री रेडिकल रिएक्शन दिया होता है, कुछ भी दिया होता, तो फिर आपका ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट होता है। ये चीज़ आप ध्यान रखना। ये जो आपका है ये बीटा एलिमिनेशन का एग्जाम्पल है, तो यहाँ पर हम किसको करेक्ट करेंगे, इसमें ऑप्शन सी को ही हम करेक्ट कर रहे हैं।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री में ऑप्शन नंबर सी ही आपका करेक्ट होगा। नोट कर लीजिए सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number four, the reaction with lithium aluminium hydride must be carried out in anhydrous condition because. पूछा गया है कि जो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड है आपका वो हमेशा ड्राई कंडीशन या एनहाइड्रस कंडीशन में ही क्यों यूज़ किया जाता है। उसका रीज़न है क्योंकि वो बहुत तेज़ी से क्या होता है, ब्लास्ट करता है, एक्सप्लोड करता है। और यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर फोर है आपका वो लर्निंग स्किल का क्वेश्चन है। ठीक है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड बहुत ही बहुत ही हाईली रिएक्टिव आपका रिड्यूसिंग एजेंट है। ये क्या करता है, ये वाटर के साथ में क्या करता है, रिएक्ट विद वाटर वायोलेंटली। ठीक है, वायोलेंटली का मतलब जानते हो? वायोलेंटली का मतलब होता है एक्सप्लोड करके, बहुत ही पटाखे जैसी आवाज़ आती है। उसमें आपके जो ग्लासवेयर्स यूज हो रहे होते हैं, अ, ड्यूरिंग द रिएक्शन वो आपके ब्रेक हो सकते हैं। दैट्स वाई इसको हम हमेशा किसमें यूज करते हैं, हमेशा एनहाइड्रस कंडीशन में यूज करते हैं। इसलिए यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर आपका है वो बी करेक्ट हो जाएगा। सभी लोग चेक कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर में ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड क्या करता है, वाटर के साथ में वायोलेंटली रिएक्ट करता है, इसलिए मॉइस्चर उसमें नहीं होना चाहिए जब आप लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का यूज़ कर रहे होते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाइए, question number five, in the following reaction the number of carbon atoms in the product A is. तो ये देखिए इसमें थोड़ा सा क्या है आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए एक आपका एडिशनल प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है, और आपसे नंबर ऑफ कार्बन एटम पूछ रहा है प्रोडक्ट ए में, जो कि आपका फॉरवर्ड यानी फर्दर रिएक्शन आगे उसमें दिया हुआ है। आपको यहाँ पे ये देखना है सबसे पहले ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जो हमने यूज़ किया है उसमें कितने कार्बन हैं, ठीक है। फिर वो इपॉक्साइड से जब रिएक्ट करेगा तो एडक्ट बनेगा, एक एडिशनल प्रोडक्ट बनेगा, फिर उस पर वाटर हाइड्रोलिसिस हमें करना है। तो यहाँ पर जो आपके टोटल नंबर ऑफ कार्बन है वो थ्री होने चाहिए। देखिए इपॉक्साइड में काउंट करिए कितने हैं, इपॉक्साइड में आपके कितने हैं, इपॉक्साइड में आपके दो कार्बन हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए एक चीज़ और भी है आपकी, जब एडिशनल प्रोडक्ट बनेगा यहाँ पर तो यहाँ आपको नंबर ऑफ कार्बन एटम थ्री ही मिलेंगे। ध्यान दीजिएगा सभी लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर दिया हुआ है, एक तो आपका ये दिया हुआ है C H three M G I, ठीक है, और क्या है इसमें इपॉक्साइड रिंग दी है C H two C H two O. जब ये इसके साथ में रिएक्ट करेगा तो ये देखिए एक ऑक्सीजन कार्बन बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। यहाँ पे टोटल कार्बन कितने हो जाएंगे जरा काउंट करिए सभी लोग। देखिए यहाँ पर इसमें कितना कार्बन है, यहाँ पर वन कार्बन है और इसमें कितने हैं, इसमें टू कार्बन है। तो जब ये दोनों ऐड हो जाएंगे कि एडक्ट बनेगा, एडक्ट के बाद में क्या होगा, यहाँ पर एक, अ, आपका वो भी बनेगा, एक चीज़ यहाँ पर और भी आ जाएगी। यहाँ पर इसका वाटर हाइड्रोलिसिस भी दिया हुआ है, लास्ट में वाटर हाइड्रोलिसिस है, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ आपके वो कितने हो जाएंगे, कार्बन थ्री कार्बन एटम्स हो जाएंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा, option number B is correct. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स सभी लोग देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया है इन द फॉलोइंग रिएक्शन, इसमें एक एल्कीन दी हुई है और इसमें एसिड हाइड्रोलिसिस कराया जा रहा है और एक प्रोडक्ट बन रहा है C S three C H O H C S three. यहाँ पर देखिए जो प्रोडक्ट बना हुआ है आपसे पूछा गया है the product formed according to Saytzeff rule, दूसरा है Markovnikov's rule, anti Markovnikov's rule, oxy mercuration and demercuration. तो देखिए इसमें एक चीज मैं आपको बता दूं, ऑक्सी मर्क्यूरेशन एंड डीमर्क्यूरेशन जो आपकी है रिएक्शन वो हमेशा एच जी, आपका एक मरकरी का एक कंपाउंड होता है एच जी एसिटल एसीटेट, उसके प्रेजेंस में होता है। तो यहाँ पर देखिए एच जी का कोई कंपाउंड तो आया नहीं रिएक्शन में, that's mean option number D आपका बिल्कुल रॉन्ग हो जाएगा, बिल्कुल बेकार हो जाएगा। मार्कोनिकॉफ्स रूल पे हम चल, चलेंगे, सैटजेफ रूल की भी हम बात कर लेंगे। देखिए सैटजेफ रूल आपका कहाँ कहाँ लगता है मैं आपको पूरी चीज़ बता दूं कायदे से, ध्यान दीजिएगा सभी लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स हम कंसल्ट कर रहे हैं। सैटजेफ रूल आपका हमेशा एलिमिनेशन में लगता है, ध्यान देना सभी लोग। सैटजेफ रूल जो है, सैटजेफ रूल का केवल और केवल काम कहाँ पर होता है, एलिमिनेशन में होता है। यहाँ एलिमिनेशन तो है नहीं, सभी लोग ध्यान देना, एलिमिनेशन नहीं है। क्यों नहीं एलिमिनेशन है, मैंने आपके प्रीवियस जो वीड-, अ, लेक्चर वीडियो था Haloalkanes हेलो एरीन्स पर, वहां भी आपको बताया था कि जो भी आपका एल्कीन, अगर कहीं भी एल्कीन आपका प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है, ठीक है, और वो एल्काइल हैलाइड से बनना है, दैट्स मीन वहां पर आपका एलिमिनेशन है। तो एलिमिनेशन में आपका हमेशा एल्कीन बनता है। यहाँ पर जो गिवन रिएक्शन है उसमें प्रोडक्ट में दिया हुआ है एल्कीन, तो यहाँ पर एलिमिनेशन तो हो नहीं सकता। बट यहाँ पर समझने के लिए आप ये सारी चीज़ें ध्यान रखिएगा। एंटी मार्कोनिकॉव या मार्कोनिकॉव में से ही एक होगा। अब आपको ध्यान ये देना है कि जो आपका इसमें ये कंपाउंड दिया हुआ है, ध्यान दीजिएगा सभी लोग, C H three C double bond C H two, यही कंपाउंड दिया हुआ है। इस पे एडिशन हमें किसका कराना है, वाटर का कराना है, एच टू ओ का, ठीक है। तो एच ऐसे लिखा जा सकता है, ठीक है, ऐसे ही तो लिखेंगे इसको। ये जब यहाँ से ब्रेक डाउन होगा तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, इस पर नेगेटिव चार्ज आएगा, यही तो होगा, ठीक है। ये जो डबल बॉन्ड है ये भी ब्रेक होगा। और एंटी मार्कोनिकॉव रूल क्या कहता है, जहां पर हाइड्रोजन ज़्यादा लगे होते हैं, ठीक है, सभी लोग ध्यान दीजिएगा, जहां पर हाइड्रोजन ज़्यादा लगे होते हैं वहां कौन जाता है, वहां पर हाइड्रोजन चला जाता है। और जहां हाइड्रोजन कम लगे होते हैं वहां हाइड्रोजन के अलावा जो बचता है उसी को हम जोड़ देते हैं। तो ये जो नेगेटिव वाला पार्ट है, ये कौन सा पार्ट है, ये आपका नेगेटिव पार्ट है, और ये वाला ये पॉजिटिव पार्ट है। तो पॉजिटिव पार्ट वहां पर लगता है जहां पर मोर हाइड्रोजन साइड, ठीक है, मोर हाइड्रोजन साइड, और ये लेस हाइड्रोजन साइड जुड़ जाता है, लेस हाइड्रोजन साइड, ठीक है। तो आप देखिए ये वाला जो, ये वाला जो आपका है ये कहाँ जाएगा, ये यहाँ आएगा, और ये जो आपका H plus था ये यहाँ जुड़ जाएगा। जब ये यहाँ जुड़ जाएगा तो यहाँ प्रोडक्ट आपका क्या बनेगा, C H three C H, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा ओ एच और यहाँ आ जाएगा C H two and H. चाहो तो इसको कंबाइन करके सी एच थ्री लिख दो, तो यही तो हमारा बना हुआ है यहाँ पे। आप देखो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये तो आपका जो रूल है, ये रूल जो हमारा है ये क्या बोलता है, इसको हम बोलते हैं एंटी मार्कोनिकॉव रूल। ये जो हमने लिखा हुआ है यहाँ पे ये, ठीक है, ये क्या है, ये आपका एंटी मार्कोनिकॉव रूल है। सभी लोग ध्यान रखना इस चीज़ को। एंटी आपने एलेवेंथ में पढ़ा होगा कोनिकॉफ्स रूल, ये आपका रूल है, ठीक है, ये रूल था, और इसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा बताइए, बताइए फटाफट। ऑप्शन आपका सी करेक्ट हो जाएगा। देख लीजिए सभी लोग, ऑप्शन नंबर सी ही है इसमें, anti Markovnikov, option number C correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए सभी लोग। In Markovnikov's addition during the step first, the addition of H plus occurs on the carbon atom of double bond because it produced more stable free radical. देखिए मार्कोनिकॉव एडिशन में तो कभी नहीं बनेगा, ध्यान रखिएगा, मार्कोनिकॉव एडिशन में कभी भी फ्री रेडिकल नहीं बनेंगे, एंटी मार्कोनिकॉव एडिशन में जरूर बन जाता है। तो ये पहला ऑप्शन तो हो गया बिल्कुल बेकार। दूसरा है आपका it produces more stable carbocation, may be हो सकता है कार्बोकैटायन बना सकता है क्योंकि यहाँ पर आयंस बनते हैं तो कार्बोकैटायन भी बन सकता है, बट उसमें स्टेप फर्स्ट में नहीं बनेगा, पहले प्रोटोनेशन होता है। इसके बाद में है it produces more stable, sorry ऊपर वाला ऑप्शन था कार्बेनायन, कार्बेनायन नहीं बनेगा, ठीक है। तीसरा है आपका it produces more stable carbocation, तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन नंबर सी है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की मैं बात कर रहा हूं, हमेशा ध्यान रखना मार्कोनिकॉव एडिशन जो है मार्कोनी कॉब एडिशन जो होता है वो आपका किसके थ्रू होता है, फॉलोड बाय, मैं यहाँ पे लिखे दे रहा हूँ, फॉलोड बाय किसके द्वारा होता है, carbocation, formation of carbocation, formation of carbocation. और कार्बोकैटायन आपका कैसा होना चाहिए, कार्बोकैटायन आपका मोर स्टेबल होना चाहिए, ठीक है। कार्बोकैटायन का मतलब है मोर स्टेबल कार्बोकैटायन। तो ये कॉन्सेप्ट है इस न्यूमेर-, इस क्वेश्चन में। तो आई थिंक आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। सभी लोग टिक करें फटाफट, option number C will be correct. Okay, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका चाहें तो आप लोग स्क्रीनशॉट मार लीजिए फटाफट, स्क्रीनशॉट मारिए फटाफट जल्दी से, क्योंकि क्वेश्चंस में स्पीड आपकी आनी चाहिए, अगर स्पीड नहीं है तो फिर बेकार है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। सभी लोग क्वेश्चन नंबर एट पे ध्यान दीजिए। क्वेश्चन नंबर एट क्या है, पढ़िए सभी लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर एट है आपका, oxymercuration and demercuration proceeds according to. पूछा गया है इसमें ऑक्सीमर्क्यूरेशन एंड डीमर्क्यूरेशन जो रिएक्शन है वो किसके अकॉर्डिंग होती है। तो लर्निंग स्किल क्वेश्चन है ये, फटाफट मारिए टिक इसमें। क्वेश्चन नंबर एट का बी हो जाएगा, मार्कोनी कॉफ्स एडिशन होता है, हमेशा ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट की मैं चर्चा कर रहा हूं। पूछा क्या गया है इसमें, ऑक्सीमर्क्यूरेशन, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, ठीक है, ये जो है आपका किसके अकॉर्डिंग होता है मैं बता दूं आपको। मार्कोनी कॉब एडिशन होता है इसमें, मार्कोनी के हिसाब से होता है, मार्कोनी कॉब्स रूल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर चेक करो फटाफट कौन सा है, मार्कोनी वाला किसमें दिया है, मार्कोनी वाला ऑप्शन बी में दिया है, तो फटाफट टिक करिए, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका करेक्ट। ये लर्निंग स्किल है, ये आपको याद ही रखना पड़ेगा। इसमें अगर कॉन्सेप्ट की मैं बात करूं तो कॉन्सेप्ट मार्कोनी कॉब रूल के अकॉर्डिंग होता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर नाइन है, फॉलोइंग एडिशन, एक रिएक्शन दिया है, टेक्स प्लेस अकॉर्डिंग टू। देखिए रिएक्शन क्या है वो पहले मैं नोट कर दूं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर नाइन रिएक्शन है आपका C S three, sorry R है, आर दिया है, फिर सी एच है डबल बॉन्ड, सी एच टू है। इस पे क्या कराया है इन्होंने, इस पे इन्होंने वाटर का हाइड्रोलिसिस कराया है in the presence of boron trifluoride, tetrahydrofuran, इनके साथ में वाटर का एडिशन हुआ है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि वाटर को आप क्या करेंगे, ब्रेक कर लेते हैं दो पार्ट्स में, कौन-कौन से, वाटर को ऐसे ही तो ब्रेक करेंगे, एक आपका हो जाएगा एच दूसरा हो जाएगा ओ एच, और ओ एच जो होगा वो क्या है, ओ एच आपका, चलिए ओ एच जो है वो माइनस चार्ज गेन करेगा, इस पे प्लस चार्ज गेन करेगा। उधर जो इन्होंने प्रोडक्ट गिवन है जो बनाया है रिएक्शन में वो क्या है, आर सी एच, यहाँ पर भी है सी एच एंड टू भी है यहाँ पे, यहाँ इन्होंने ओ एच लगा दिया है और यहाँ इन्होंने एच लगा दिया है। तो अभी देखो मैंने आपको बताया था कि इसमें कौन सा आपका रूल लगेगा। यहाँ पर मैंने बताया था, देखिए यहाँ पर ये ओ एच इस पे चला गया है और एच वाला इस पे चला गया है। ये जो आपकी साइड है, ये वाली जो साइड है, इस पे क्या है, ये लेस हाइड्रोजन साइड है, है कि नहीं है, देख लीजिए। लेस हाइड्रोजन, इस पे एक हाइड्रोजन है, इस पे दो हाइड्रोजन है। ये वाली कौन सी है, ये मोर हाइड्रोजन साइड है। और आपको ये पता है सभी को कि यहाँ पर जब माइनस पार्ट, नेगेटिव पार्ट आपका मोर हाइड्रोजन साइड जाता है तो वो मार्कोनिकॉफ एडिशन होता है, और अगर माइनस वाला पार्ट कम वाले पे चला जाए, कम हाइड्रोजन वाले पे जुड़ जाए जाकर, तो उसको हम एंटी मार्कोनी बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए OH तो इसी में जुड़ा हुआ है, OH किस में जुड़ा हुआ है, मोर हाइड्रोजन साइड पे, और H आपका जो पॉजिटिव पार्ट है वो कम हाइड्रोजन साइड पे जुड़ा हुआ है। तो ये कौन सा रूल हो जाएगा, ये आपका मार्कोनिकॉफ रूल हो जाएगा। जिन लोगों को कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है वो समझ लें इस चीज़ को, ठीक है। मार्कोनी और एंटी मार्कोनी दोनों होते एक दूसरे के उल्टे ही हैं, बट मार्कोनी में क्या होता है, नेगेटिव पार्ट वहां जाता है जहां ज़्यादा हाइड्रोजन होते हैं, और एंटी मार्कोनी में नेगेटिव पार्ट वहां जाता है जहां कम हाइड्रोजन होते हैं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर चेक कर लीजिए कौन सा होगा। देखिए सभी में ऑप्शन नंबर नाइन्थ का, सॉरी इसमें एंटी मार्कोनी होगा, चेक कर लेना सभी लोग, एंटी मार्कोनी ही होगा इसमें, क्योंकि प्रीवियस क्वेश्चन के जैसा ही है ये, बिल्कुल सही बात है। देखिए यहाँ पर उल्टा हुआ है, यहाँ पर अगर हाइड्रोजन इस पे जाता है तो ये आपका होता था मार्कोनी, अदरवाइज ये आपका एंटी मार्कोनी में चला जाएगा। यहाँ ऑप्शन नंबर बी नहीं, आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। सभी लोग यहाँ पर सही कर लीजिए इसको, क्योंकि प्रीवियस क्वेश्चन में आपका इस तरह से था, इस तरह से नहीं उल्टा था, तो उसमें मार्कोनी था, इसमें एंटी मार्कोनी आ जाएंगे। तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सभी लोग देखिए, इसको मैं यहाँ से हटाकर यहाँ लिखे दे रहा हूँ, हाइड्रोजन साइड। स्क्रीनशॉट मारते रहना और समझते भी रहना, पूरा वीडियो वॉच करना, नहीं तो मिस कर गए तो फिर हमेशा मिस करोगे कि क्यों मिस कर दिया। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए सभी लोग, which of the following is a decarboxylating agent. बहुत आसान है, लर्निंग स्किल का क्वेश्चन है। Question number ten, decarboxylating agent. Decarboxylating agent आपका क्या करता है, कार्बोक्सिलिक एसिड की कार्बन डाइऑक्साइड को भगा देता है, कार्बोक्सिलिक एसिड की कार्बन डाइऑक्साइड गैस को हटा देता है, CO2 निकाल देता है। तो डी कार्बोक्सिलिक कार्बोक्सिलेशन एजेंट जो है आपका वो सोडा लाइम होता है। अब आप सोडा लाइम, जिनको सोडा लाइम का फॉर्मूला नहीं पता है, कंपोजिशन नहीं पता है, मैं बता दूं आपको, यहाँ पर CaO प्लस NaOH होता है जो कि डीकार्बोक्सिलेटिंग एजेंट होता है। अब ऑप्शन नंबर चेक कर लो ये किसमें दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। टिक मारो फटाफट, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। किसका? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का। क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपका, ethyl alcohol and dimethyl ether both have same molar mass. देखिए एथाइल एथाइल अल्कोहल और डाई एथाइल डाई मिथाइल ईथर दोनों के molar mass molecular weight same होते हैं, 46 होता है, but ethanol have higher boiling point than dimethyl ether. बड़ा आसान क्वेश्चन है। देखिए इसमें पूछा है, पहला ऑप्शन इसमें दिया है presence of two lone pairs, बिल्कुल नहीं हो सकता है। Presence of intermolecular hydrogen bonding, ये हो सकता है। क्यों? क्योंकि जो आपका बॉइलिंग पॉइंट है उसके लिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग रिस्पॉन्सिबल है, होता भी है। जहां पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग आ जाएगा और सेम स्ट्रक्चर वाले में अगर नहीं आता है तो दैट्स मीन वो जो आपका जिसमें नहीं है, एब्सेंट है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, उसका बॉइलिंग पॉइंट लो होगा, वो जल्दी टेम्परेचर पर बॉइल हो जाएगा। बट जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है वो क्या करती है, वो मॉलिक्यूल्स को बाइंड करती है, उसको चिपकाए रखती है, इसलिए उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर आपका कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे मैं बता दूं आपको, एलेवेंथ क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो यहाँ क्या होगा, <clears throat> यहाँ दो दो आपके दिए हुए हैं, आपका एक दिया है इथाइल एल्कोहल, इथाइल एल्कोहल है, दूसरा आपका क्या है, डाई मिथाइल ईथर है। ध्यान रखिएगा, मैं ये, ये जो भी बताने जा रहा हूं आपको, डाई मिथाइल ईथर ये दिया है, इसमें क्या है और इसमें क्या है, देखिए क्या है, इसमें क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड इज प्रेजेंट, यही तो है इसकी कहानी। क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग इज प्रेजेंट, ये तो इसमें है, और इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग एब्सेंट है, इसके मॉलिक्यूल के बीच में नहीं होती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग एब्सेंट है, इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपकी एब्सेंट है, ठीक है। तो यहां पर बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, इसका ज्यादा हो जाता है, हाई बॉइलिंग पॉइंट, हाई बीपीटी का मतलब होता है बॉइलिंग पॉइंट, ये हो जाएगा लो बीपीटीज, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इतना सब पढ़ने के बाद में ऑप्शन नंबर बी ही हमारा करेक्ट होगा, क्योंकि presence of hydrogen bonding effect कर सकती है बॉइलिंग पॉइंट को। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 12, which of the following reaction show alcohols are acidic in nature. बहुत आसान है, इसमें वही रिएक्शन आपकी एसिडिक नेचर को प्रेजेंट कर सकती है जिसमें एक्टिव मेटल को किससे कराया गया हो रिएक्शन। देखिए ALCOHOLS जो आपके होते हैं एक्टिव मेटल्स से अगर रिएक्शन करें, एक्टिव मेटल्स कौन कौन सी होती हैं वो भी मैं यहाँ कॉन्सेप्ट में बता दे रहा हूँ आपको। एक्टिव मेटल्स से अगर रिएक्शन करें जिसमें आपका क्या है, सोडियम है, पोटेशियम है, एल्यूमिनियम है एंड मैग्नीशियम है, ये चारों मेटल बड़े एक्टिव होते हैं और ये क्या प्रदर्शित करते हैं, क्या रिप्रेजेंट करते हैं, ये भी मैं आपको बता दूं। ALCOHOLS का एसिडिक करेक्टर रिप्रेजेंट करती हैं, सभी लोग याद रखिएगा, एसिडिक नेचर ऑफ अल्कोहल, क्योंकि ये एल्कोक्साइड बना लेते हैं फट से। सोडियम के साथ कराएंगे रिएक्शन तो सोडियम एल्कोक्साइड बना लेगा, ठीक है, पोटेशियम के साथ कराया पोटेशियम एल्कोक्साइड बना लेगा, और एल्यूमिनियम एल्कोक्साइड बना लेगा, मैग्नीशियम एल्कोक्साइड बनाए, जिसके साथ रिएक्शन कराओ उसका एल्कोक्साइड बना लेगा। जो जहां भी एल्कोक्साइड बन गया अल्कोहल से, दैट्स मीन वहां पर अल्कोहल का एसिडिक नेचर शो हो रहा है, अल्कोहल का एसिडिक कैरेक्टर या acidic nature of alcohol show हो रहा है। ये आप बिल्कुल ध्यान रखना, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है, लर्न कर लो, और ऐसे जहां भी क्वेश्चन फंस जाएं तुरंत देख के ही टिक मार दो, बिल्कुल गलत नहीं होगा आपका। ऑप्शन नंबर देखिए सभी लोग, कौन सा इसमें ऐसा ऑप्शन है जिसमें इनमें से कोई भी मेटल आया है। देखिए ऑप्शन नंबर सी में आया है कि नहीं आया है, सभी लोग देखिए ऑप्शन नंबर सी में आया है, 2 सोडियम एटम है, ठीक है, आया है कि नहीं आया है, देख लीजिए सभी लोग, ये रिएक्शन आया है कि नहीं। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, ये आपका है C H three C H two O H, इसके साथ में कौन सा एटम है, सोडियम है। तो यहाँ पर सी एच थ्री, ध्यान से देखना सभी लोग, C H three C H two O N A, ये है कि नहीं है, यहाँ पर प्लस है या माइनस, अरे चलो प्लस माइनस नहीं है कोई बात नहीं, बट ये जो इतना पोर्शन है, ध्यान देना सभी लोग, ये जो इतना पोर्शन है आपका, ये शो कर देता है एसिडिक नेचर को, ये जहां भी बन गया वहां पर तुरंत एसिडिक नेचर आपका आ जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक ये वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी।
क्वेश्चंस में भी देखते रहना, केवल मेरे कैलकुलेशन पे ही मत देखना, थोड़ा सा ध्यान ध्यान भी रखना, इधर भी ध्यान रखना जरूरी है और उधर भी, दोनों तरफ एक साइड एक, एक जैसी कंसंट्रेशन रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number 13, which of the following metal can not easily form metal alkoxide with alcohols. बहुत आसान है, देखो एक्टिव मेटल होगी वो तो सब बना लेंगी फटाफट, जो इनएक्टिव मेटल होगी वही नहीं बनाएगी। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 13 में जरा सर्च करिए, चार ऑप्शन हैं, पहला है सोडियम, दूसरा है एल्यूमिनियम, तीसरा है पोटेशियम और एक बचा है आपका एजी। तो इसमें तीन जो मेटल्स हैं वो क्या हैं आपके, सोडियम, पोटेशियम और एल्यूमिनियम। ये तीनों के तीनों मेटल क्या हैं, एक्टिव मेटल हैं। और एजी क्या है, ये बहुत ही लीस्ट रिएक्टिव मेटल है। तो मैंने आपको बताया था कि जो आपके एक्टिव मेटल्स हैं वो क्या करते हैं, एक्टिव मेटल्स क्या बनाएंगे, एल्कोक्साइड फॉर्म करेंगे, एल्कोक्साइड फॉर्मेशन करेंगे या फॉर्म करेंगे। बट यहाँ पर इनएक्टिव मेटल जो होता है वो इतना एबल ही नहीं होता है कि वो अल्कोहल के ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ दे, नहीं तोड़ पाता, इसलिए इनएक्टिव मेटल बोला जाता है। और ये जितने भी इनएक्टिव मेटल हैं, ये यहाँ पर एक ही लिखा हुआ, हमने मेटल्स लिख दिया है, सॉरी। तो ये क्या करेगा, नो एल्कोक्साइड फॉर्म, ठीक है, ये एल्कोक्साइड नहीं बना पाता है, इस वजह से ये क्या करता है, देखिए ये बना नहीं पाएगा तो ये एसिडिक कैरेक्टर भी नहीं शो करेगा। क्वेश्चन में हमसे यही पूछा है कौन नहीं बना पाता है, तो जी इसमें फोर्थ वाला जो है वो एजी नहीं बना पाएगा, तो एजी नहीं बना पाएगा, तो लो जी इसको लिख दीजिए, option number D will be correct, option number D will be correct. ठीक है, नोट कर लीजिए सभी लोग फटाफट। तो आज के लिए, आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आगे के जो क्वेश्चंस हैं उनके लिए चर्चा करेंगे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पे जो लोग नए हैं सब्सक्राइब लाइक शेयर ठोकना मत भूलिए, ठोकते रहिए सभी लोग और देखते रहिए इस तरह का, और इन्जॉय करके पढ़ते रहिए केमिस्ट्री। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।